यह है एलेक्टरिक बोर्ड दो फाइपइन्सोकेट, तीन सवीच, एक इंडिकेटर, एक फ्यूज, और एक बटन होल्डर का एलेक्टरिक बोर्ड है इस वीडियो में हम इस बोर्ड की वाइरिंग करने का तरीका जानेंगे दोस्तों वीडियो शरू करने से पहले चैनल को सस्क्राइब जरूर करना इस फाई पिन सो केट का कनेक्षन इस स्विच के साथ करना है इस बटन होल्डर का कनेक्षन इस स्विच के साथ करना है फ्यूज इंडिकेटर इस स्विच का करेंट वाइर इस फाइप इन सोकेट के एल वाले भाग के साथ जोड़ना है इस स्विच का करेंट वाइर इस फाइप इन सोकेट के एल वाले भाग के साथ जोड़ना है बटन होल्डर का करेंट वाइर इस स्विच के साथ जोड़ना है फ्यूज के निच्चे वाले टर्मिनर से एक करेंट का वाइर लेके इंडिकेटर के साथ जोड़ना है और Indicator शे Current का वायर लेके Switch के निच्छे वाले Terminer के साथ जोड़ना है करें, बटन होल्डर का Newtl Wire 5 इंसो केड़ के Newtl के साथ जोड़ना है 5 इंसो केड़ के Newtl शे Newtl वायर लेके दूसरी 5 इंसो केड़ के Newtl के साथ जोड़ना है दूसर रिफाई पिन सोकेट के न्यूटल चेयं वाइर लेके इंडिकेटर के न्यूटल के साथ जोड़ना है इस बोल्ड चेयं जो मेन लाइन के वाइर लेने है करेंट का वायर फ्यूज के उपर वाले ट्रेमिनर से लेना है और न्यूटल का वायर इंडिकेटर के न्यूटल से लेना है करेंट के लेना है करेंट के लेना है करेंट के लेना है झाल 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 झाल